हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और ये एक क्विक वीडियो है ब्रैकेट ऑर्डर पे, Fyers Bracket Order. इसके अंदर मैं आपको Fyers Bracket Order कैसे लगाते हैं और कौन सी चीज़ क्या होती है उसके बारे में बताऊंगा। तो ये आप Fyers का अकाउंट देख सकते हैं। हम NextLevelBot के सेंटेक्स पेज पे आए, यहाँ पर हम सेंटेक्स जनरेट करेंगे। तो काफ़ी सारी वीडियो मैं बना चुका हूँ हर ऑर्डर की, आप देख सकते हैं। ब्रैकेट ऑर्डर के लिए आपको ब्रैकेट ऑर्डर पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप ब्रैकेट ऑर्डर पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपसे सिंबल पूछा जा रहा है कि किस सिंबल में आप ब्रैकेट ऑर्डर लगाना चाहते हो। मैं आईओसी कर देता हूँ। अभी मेरे को कंफर्म नहीं है कि आईओसी पे ब्रैकेट ऑर्डर लग रहे नहीं लग रहे, फिर भी मैं ट्राई कर रहा हूँ। और ये मैं एनएससी सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि आईओसी एनएससी के अंदर आता है। क्वांटिटी मैं वन डालूंगा, बाय करना चाहता हूँ। अब ये ऑर्डर टाइप पूछ रहा है ब्रैकेट ऑर्डर में यहाँ चार ऑर्डर टाइप है, जिसके अंदर से मैं दो ऑर्डर टाइप आपको लगा के दिखाऊंगा, मार्केट और लिमिट। बाकी आप इसी वीडियो के अंदर दोनों पे दिखाऊंगा। तो पहले मैं मार्केट पे दिखा देता हूं। जैसे मैं मार्केट क्लिक कर, क्लिक करता हूं तो स्टॉप लॉस और टारगेट मांग रहा है, तो मैं एक रुपये का स्टॉप लॉस दूंगा और एक रुपये का टारगेट दूंगा। अगर मेरे को परसेंटेज देना है तो मैं इस पे परसेंटेज पे सिलेक्ट कर दूंगा, ये परसेंटेज हो जाएगा। पर मैं अभी परसेंटेज सेलेक्ट नहीं करता, मैं एक एक रुपये का दोनों दे देता हूँ और जनरेट कोड करता हूँ। जैसे जनरेट कोड करूंगा, सेंटेक्स जनरेट हो गया, मैं कॉपी कर लूंगा। अब मैं ट्रेडिंग व्यू के अपने अकाउंट पे जाऊंगा। यहाँ पर मैंने पहले से अलर्ट्स बना रखा है हॉरिजॉन्टल लाइन पे। अब मैं इसी के अंदर टैग डालूंगा। आप टैग में आप कुछ भी डाल सकते हो, मैं टैग लिख रहा हूँ, आप टैग के बदले कुछ भी लिख सकते हो। और मैं इस कोड को सेव कर दूंगा। जैसे मैं इसे सेव करूंगा, ऊपर आप देख सकते हो अलर्ट्स बन गया है और यहाँ पर कोई भी ऑर्डर नहीं। अब मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा आपके सामने। जैसे मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा तो ये क्या होगा, यहाँ पर एक अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आया और यहाँ पर वो ब्रैकेट ऑर्डर आ जाएगा अगर ब्रैकेट ऑर्डर सपोर्ट करता है तो। ये सपोर्ट करता है, Fyers आज सपोर्ट कर रहा है आईओएस पे। तो आप देखोगे ब्रैकेट ऑर्डर में एक पोजीशन लग गई है और ऑर्डर में इसकी दो लैग लगी है, एक स्टॉप लॉस है और एक टेक प्रॉफिट है। जो टेक प्रॉफिट है वो एटी फोर रुपीज़ पे लगा है, एक रुपये ऊपर। जो स्टॉप लॉस है एटी थ्री रुपीज़ पे लगा है नीचे। इस तरीके से Fyers पे मार्केट ऑर्डर में ब्रैकेट ऑर्डर लगाया जाता है। I hope आपको पता चल गया होगा। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये तो ब्रैकेट ऑर्डर लग गया। अब लिमिट ऑर्डर लगाना हो ब्रैकेट ऑर्डर में, वो कैसे लगाएंगे, तो उसके लिए हम डबल क्लिक दोबारा से करेंगे। इस पे क्लिक कर देते हैं आप ब्रैकेट ऑर्डर पे। फिर से हम सिंबल बनाते हैं आईओसी, आईओसी कैपिटल में सेलेक्ट करेंगे, स्मॉल में सेलेक्ट करेंगे ऑर्डर नहीं जाएगा। और एनएससी क्लिक करेंगे, क्वांटिटी वन लेंगे, बाय करना चाहते हैं। अब फिर से ऑर्डर टाइप पूछ रहा है, मैं लिमिट डाल देता हूँ। अब लिमिट में पीआर है, पीआर का मतलब ये है कि कोई चीज़ सौ रुपए की चल रही है और मुझे निन्यानवे की चाहिए तो मेरे को यहाँ एक डालना पड़ेगा। It's mean जो ट्रिगर प्राइस है उस ट्रिगर प्राइस से ये जो हम ट्रिगर, हमारी जो कंडीशन ट्रिगर होती है उस एलटीपी से ये प्राइस माइनस हो जाता है, ये वैल्यू माइनस हो जाती है। मैं अभी एक डाल देता हूँ, स्टॉप लॉस भी मैं एक डाल देता हूँ, टारगेट भी मैं एक डाल देता हूँ। ये पेंडिंग ऑर्डर में आएगा क्योंकि ये नीचे लगेगी एक रुपये बिड, जो भी एलटीपी चल रहा होगा। मैं जनरेट करा, मैं ट्रेडिंग व्यू पे गया और ट्रेडिंग व्यू पे मैंने अलर्ट्स बनाया। अलर्ट्स के अंदर फिर से मैं टैग डाल देता हूँ। टैग में आप कुछ भी लिख सकते हो और टैग मतलब टैग के बदले आप कुछ भी लिख सकते हो। मैं टैग लिख रहा हूँ जिससे आपको आइडिया लग जाए। सेव करा मैंने। सेव करने के बाद जैसे मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा तो इधर अलर्ट्स आएगा। वेट करते हैं अलर्ट्स आने का, ये अलर्ट्स आ गया। अगर आप इधर देखोगे तो वो ऑर्डर भी आ जाएगा वर्किंग ऑर्डर के अंदर। तो वर्किंग ऑर्डर के अंदर आप देखोगे एक ऑर्डर आ गया है और ये रहा लास्ट वाला ऑर्डर जो इनने ये लगाया है। तो जैसे ये फिलअप होगा, जब इसकी दो लैग लगेगी, जो दो इसकी लैग है स्टॉप लॉस और टारगेट की, वो लैग बाद में लगेगी। इस तरीके से पेंडिंग ऑर्डर है। तो आई होप आपको पता चल गया होगा कि ऑर्डर कैसे डालते हैं, आ, क्या कहते हैं ब्रैकेट ऑर्डर कैसे डालते हैं Fyers पे। Thank you for watching this video and bye.